बच्चे बड़े होने के बाद अपने मां बाप को अकेला छोड़ देते हैं। जीवन के इस मोड़ पर शारीरिक चुनौतियों के साथ ही पारिवारिक दुख भी बुजुर्गों को तोड़ देता है। ऐसे में सीनियर सिटीजन सेल बुजुर्गों की मदद करता है। सही तरह से प्रचार प्रसार न होने के कारण कम लोग ही इसमें रजिस्ट्रेशन करा पाते हैं।
बचपन में जो माँ बाप अपने बच्चों की उंगली पकड़कर उन्हें चलना सिखाते हैं, उनमें से कुछ बच्चे अपने माँ बाप को ऐसी दहलीज पर ला करके छोड़ देते हैं जब उनको अपने बच्चों की सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। इसी बीच यहाँ पर एक सीनियर सिटीजन सेल है जो ऐसे वृद्धों की मदद करता है। बहुत ज़्यादा प्रचार नहीं हो पाने के कारण ये यहाँ पर बहुत लोग रजिस्ट्रेशन नहीं करवाते हैं। आपको बता दें कि दो हज़ार तेरह में सेल का गठन हुआ था, तब यहाँ पर आठ लोगों की टीम थी, लेकिन आज यहाँ पर महज दो लोग हैं जो इस पूरे सेल की देखरेख कर रहे हैं और जितने भी यहाँ पर बूढ़े लोग आते हैं अपनी परेशानियां बयां करते हैं, उनकी देखरेख करते हैं। तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर इंदु, उनसे जानेंगे कि किस तरीके से ये पूरा सेल काम करती है, किस तरीके से। सबसे पहले तो आपको बता दें आप लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, ऐसे में जो लोगों को सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है, किस तरीके से ये सेल काम करती है, किस तरीके से रजिस्ट्रेशन होता है और दो हज़ार तेरह से लेकर के अभी तक अगर हम रजिस्ट्रेशन की बात करें तो उतने रजिस्ट्रेशन अभी तक नहीं हो पाए हैं।
एक्चुअली जो ये सीनियर सिटीजन सेल है किस तरह काम करती है, हमारा यहाँ का सी you ji number है, हाँ सी you ji number है हमारा चौरानवे चौवन चालीस अड़तीस बयासी। अब अगर किसी को नंबर पता है तो वो उस पर कॉल करेगा। जब कॉल करता है तो जो हमारे एस आई हैं जिनके पास ये नंबर रहता है, वो उनकी जो भी समस्याएं होती हैं न केवल उसको उनका सॉल्यूशन भी देते हैं, साथ साथ रजिस्टर भी मेंटेन करते हैं उसका, और उसका फॉलो भी लेते हैं और उसके लिए आगे कार्यवाही के लिए संबंधित थाने में भी निर्देश दे देते हैं। अगर विवाद बच्चों, बहू या बेटे की या बेटी के द्वारा प्रताड़ना का है तो जो हमारी मध्यस्थता सेल है, यानी वरिष्ठ नागरिक मध्यस्थता सेल जो हमारी है, जिसकी मैं चीफ काउंसलर हूँ, ये प्री पुलिस है। यानी यहाँ पर ये व्यवस्था की गई है कि जो कॉल्स आती हैं, अगर वो बच्चों द्वारा प्रताड़ित हैं दुर्व्यवहार के कारण, या उनको घर से निकाल दिया गया, या उनकी संपत्ति को, रजिस्ट्री को ज़बरदस्ती या घर पे कब्जा करके उनको निकाल दिया गया, ऐसे बुजुर्गों को सप्ताह में एक बार जब मैं बैठती हूँ उस समय बुलाया जाता है थर्सडे को, और हम यहाँ पर उनके समस्याओं को सुनते हैं, साथ साथ एक स्नेहिल परामर्श के द्वारा उसको निस्तारित करने का प्रयास करते हैं।
आपसे जानना चाहेंगे कि क्या परेशानी है और आप कैसी मदद के लिए आए हैं इस सेल में?
हम वास्तव में गोमती नगर में रह रहे थे, वहाँ हमारा मकान है। तो लड़के ने हमको पकड़ करके दूसरे घर में बंद कर दिया और वहाँ कुछ दिन तो खाना दिया, फिर खाना देना बंद कर दिया। अच्छा। फिर जब हम परेशान होने लगे तो एक दिन मौका पाके हम वहाँ से भागे। अच्छा। कुछ हमको रास्ता नहीं दिखाई पड़ा, क्या करें।
बिल्कुल एक कमरे में बंद, कहीं किसी से ना बात करने के लिए अलाउ करे। लड़का हमारा और लड़की भी थी, हमारी वाइफ भी थी, किसी से बात नहीं करने देती, तो इसलिए हम परेशान हो गए। तो एक दिन मौका पार करके हम भाग गए घर से। तो हम वहाँ गए जानकीपुरम में, हमारे एक एस डी ओ रहते थे, असिस्टेंट इंजीनियर, उनके घर में पहुँचे जाके चार दिन हम वहाँ रुके। उसके बाद चार दिन वहाँ रुकने के बाद उनको सारी बात बताई, तो उन्होंने थाने में सूचना दी महानगर में। तो जब महानगर में थाने में रिपोर्ट नहीं लिखेगी तो हम यहाँ आ गए। उन्होंने सुझाव दिया कि यहाँ जाइए आप डालीगंज में। तो दीदी जी को हमने एक पत्र दिया सारी बात लिखते हुए।
तो आपको क्या लगता है ये सेल आपके लिए मददगार साबित हुआ है?
बहुत मददगार साबित हुआ है।
तो बिल्कुल जितने भी ऐसे वृद्ध हैं जो अपने घरों से परेशान हैं और जिनके बच्चे उन्हें छोड़ देते हैं, उनकी मददगार, उनकी मदद के लिए ये जो सीनियर सिटीजन सेल है वो एक बहुत ही अच्छी मदद कर रहा है। और जिस तरीके से ये मदद कर रहा है, कहते हैं कि भगवान के घर में देर है अंधेर नहीं है, और इसी के चलते ये जो सेल है उनकी जितने भी बूढ़े लोग हैं उनकी मदद कर रहा है, एक बहुत बेहतरीन काम कर रहा है। बस प्रचार नहीं हो पा रहा है इसका। और आपसे हमारे चैनल के माध्यम से भी आप सभी से ये एक दरखास्त है कि जितने भी ऐसे लोग हैं जिनके घर में प्रताड़ित, जो अपने घरों में प्रताड़ित हो रहे हैं, वो यहाँ पर आएं और ये सेल उनको पूरी तरीके से जितने भी वृद्ध हैं एक अच्छी मदद के रूप में आएगा। और बहुत ही अपफ्रंट पे ये जो काम कर रहा है, जिसमें डॉक्टर इंदु हैं वो भी बहुत अच्छा काम कर रही हैं। तो तमाम जो लोग हैं वो आ, एक ये ये टोल फ्री नंबर भी है, जितने लोग अगर इस टोल फ्री नंबर की मदद से यहाँ पर आना चाहते हैं आ सकते हैं। और तमाम जितने भी लोग हैं यहाँ पर ये जो सेल है सीनियर सिटीजन सेल, ये उन सभी के लिए एक बहुत ही मददगार साबित हो रहा है। लखनऊ से कैमरा पर्सन अमीश के साथ मैं Nikita Sareen, are nine T V के लिए।